नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज लेकर आया मैं बहुत ही छोटी स्टोरी, लेकिन ये एक Moral Story है जहां पे आपको बहुत ही अच्छी शिक्षा मिलने वाली है। स्टोरी का टाइटल है स्मेल एंड साउंड। स्मेल यानी होता है गंध, ठीक है, गंध महक जिसे कहते हैं, एंड साउंड यानी आवाज़, महक और आवाज़। अब ये दोनों टाइटल क्यों दिया गया है अभी आपको पता चलने वाला है। बहुत अच्छी स्टोरी, लास्ट तक के बने रहेंगे, थोड़ा डिटेल में समझाऊंगा। छोटी स्टोरी से थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा। पहला देखते हैं, सबसे पहला सेंटेंस, वन इवनिंग, देखिए ओ बड़ा सा लिखा हुआ है, तो वन इवनिंग एक शाम, अ पुअर फार्म वर्कर, एक गरीब, ठीक है, पुअर यानी बेचारा भी होता है, गरीब भी होता है, फार्म वर्कर, फार्म यानी होता है खेत, ठीक है, वर्कर यानी काम करने वाला। अब इसे आप किसान नहीं कहेंगे, किसान थोड़ा सा मतलब जो किसान है उनकी स्थिति थोड़ी सी अच्छी होती है, उन्हें जो फसल का बाद में उन्हें रेवेन्यू मिलता है। लेकिन जो फार्म वर्कर है, खेत में काम करने वाले, जो छोटे-छोटे काम करते हैं खेत के, फसल काटना या फिर बोना जो भी, तो उसे फार्म वर्कर कहते हैं, जिसे हिंदी में खेतीहर मजदूर ऐसे बोल सकते हैं। तो एक खेत में काम करने वाला मजदूर, ठीक है, गरीब मजदूर, was on his way home, was था, ऑन हिज वे अपने रास्ते पर, होम यानी घर, यानी अपने घर के रास्ते पर था, घर जाने के रास्ते पर था। A very pleasant smell, a very यानी एक बहुत, वेरी यानी होता है बहुत, ठीक है, प्लेजेंट, प्लेजेंट का मतलब क्या होता है, सुहानी, मधुर, अच्छी जिसे बोलते हैं, स्मेल यानी गंध, बहुत ही एक अच्छी गंध, सुहानी गंध, came from a sweet meat shop on the road, came यानी आई, ठीक है, एक सुगंध आई, फ्रॉम यानी से, a sweet meat, sweet meat यानी होता है मिठाई की, शॉप यानी दुकान, मिठाई की दुकान से, ऑन द रोड सड़क पर, सड़क पर उसे क्या है, मिठाई की दुकान की एक अच्छी महक आई। हिज माउथ वाटर्ड, उसका मुंह, वाटर्ड यानी क्या होता है, जब बोलते हैं ना माउथ वाटरिंग यानी मुंह में पानी आ जाना, तो उसका मुंह क्या हो गया, उसके मुंह में पानी आ गया। अब पानी, मुंह में पानी आने का मतलब आपसे को पता है, लालच आ जाना, ठीक है, उसे लालच आ गया। ही वेंट टू, वह गया, ठीक है, द शॉप, वह शॉप गया यानी कि दुकान गया, एंड स्टूड देयर, और वहां खड़ा हुआ, ठीक है। बहुत से लोग बोलते हैं सर Reading भी करके बताइए थोड़ा, आप तोड़ तोड़ के पढ़ते हैं तो Reading समझ नहीं आता है। तो स्टोरी छोटी से, स्टोरी खत्म होने के बाद जिन्हें Reading से मतलब है वो रुकेंगे, तो मैं अच्छे से पूरे लगातार Reading करके बता दूंगा, जल्दी से रीड हो जाएगा। और जिसे translation से मतलब है, जब translation खत्म होगी तो आप लोग क्लास स्किप कर सकते हो। तो Reading वाले भी लास्ट तक के बने रहेंगे, मैं रीड करके बताने वाला हूँ। एंड स्टूड देयर, और स्टैंड का पास्ट स्टूड, और वहां खड़ा हुआ। अब देयर यानी वहां होगा, स्टार्टिंग में यूज करते हैं देयर का किसी भी सेंटेंस के तो सब्जेक्ट होता है उसका मतलब नहीं निकालते, लेकिन यहाँ पे वहां मतलब निकले, वहां खड़ा हुआ।
फॉर सम टाइम, फॉर यानी के लिए, सम टाइम यानी कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए, कुछ देर तक वहां खड़ा हुआ। देन तब he turn to go, he turn to go यानी वो वापस जाने के लिए, ठीक है, क्या हुआ, जाने के लिए मुड़ा, टर्न यानी होता है मुड़ना, वह वापस जाने के लिए क्या हुआ, जाने के लिए मुड़ा। बिकॉज क्योंकि he could not afford to buy the sweet meat, he could not, could not यानी नहीं कर सकता था, ठीक है, अफोर्ड यानी होता है वहन करना, ठीक है, यानी कि उसे खरीद पाना, वहन करना, अफोर्ड करना, वह उसे वहन नहीं कर सकता था, तो कैन नॉट का पास्ट could not होता है, नहीं कर सकता था। टू बाय यानी खरीदने के लिए, मिठाइयों को खरीद नहीं सकता था, तो उसे अफोर्ड करना बोलते हैं। द स्वीट मीट यानी कि मिठाइयों को। अब क्या हुआ भाई, वो मिठाई को अफोर्ड नहीं कर पाता था खरीदने के लिए, तो मुड़, मुड़ के क्या कर रहा था, जा रहा था। जस्ट तभी, देन ही उसने, ही यानी उसने, हर्ड, हर्ड यानी सुनी, इसे हियर नहीं पढ़ेंगे, हर्ड बोलेंगे, हर्ड यानी सुनी, तभी उसने सुनी द शॉपकीपर्स, शॉपकीपर्स अपॉस्ट्रोफी का की के, यानी दुकान, दुकान वाले की, दुकानदार की। कमांडिंग वॉइस, कमांडिंग वॉइस है ना होता है कमांड देना, यानी आदेश देना किसी को, ऐसे करो वैसे करो, ये करो, रुक जाओ, जाओ, मत करो, मत उठो, उसे कमांड देना बोलते हैं, उसे कमांडिंग वॉइस बोलते हैं, ठीक है। कमांडिंग वॉइस सुनी, क्या कमांडिंग वॉइस, स्टॉप, रुको, तो ये कमांड देना हुआ ना, किसी को कुछ चीज करने बोलना, तो स्टॉप यानी रुको। You can't go away, can't यानी नहीं कर सकते, गो यानी जाना, तो तुम जा नहीं सकते, अवे यानी यहां से या फिर दूर। सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, हमारे यहाँ की बिल्ली आ गई थी, ठीक है। यू कांट गो अवे, तुम यहां से नहीं जा सकते। विदाउट मेकिंग पेमेंट, विदाउट यानी के बिना, किसके बिना, मेकिंग, मेकिंग यानी करना, पेमेंट यानी भुगतान, भुगतान करना पे करना, बिना भुगतान किए तुम यहां से नहीं जा सकते। अब वो भी सोचा भाई मैं तो खाया वाया नहीं, भुगतान करने क्यों बोल रहा है। पेमेंट, देखिए पेमेंट भुगतान, फॉर व्हाट किस लिए, आस्क्ड द मैन, आस्क्ड यानी पूछा, द मैन आदमी ने पूछा कि क्यों भाई भुगतान किस लिए। For the sweet meat, for यानी के लिए, द स्वीट मीट यानी मिठाई, मिठाई के लिए। सेड द शॉपकीपर, दुकानदार ने कहा भाई मिठाई के लिए भुगतान करना है तुम्हें, पेमेंट करना है। बट लेकिन आई हैवंट इटन एनी, ठीक है, सेड द मैन आदमी ने कहा, लेकिन आई हैवंट इटन एनी। अब ये आपका कौन सा टेंस है, यहाँ पे आपको पता चलाएगा हैव का यूज हुआ है, ठीक है। लेकिन आप बोलेंगे सर ये हैवंट लिखा हुआ है, तो एक्चुअल में हैव नॉट लिखा हुआ है, यहाँ पे दिख जाएगा शायद हैव नॉट, ठीक है, ऐसे हैव नॉट। तो भैया जब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जब निगेटिव सेंटेंस बनाते हैं ना, तो हैव के साथ नॉट लग जाता है, और ईट का थर्ड फॉर्म ईटन ही रहेगा, ईट एट ईटन, तो थर्ड फॉर्म ही रहेगा। तो I haven't eaten मतलब I have not eaten, यानी यहाँ पर भी या है, जैसे हम बोलते हैं ना खाया है, पिया है, दिया है, लिया है, ली है, चुका है, चुकी है, लेकिन यहाँ पे नॉट लगेगा तो नहीं, तो नहीं खाया है, नहीं पिया है, नहीं चुका है, नहीं चुकी है, नहीं दिया है, नहीं लिया है, ऐसे। तो यहाँ पे क्या होगा, बट I haven't eaten यानी I have not eaten, मैंने नहीं खाया है, नहीं खाया है, एनी यानी कोई भी, लेकिन मैंने कोई भी नहीं खाया है, कुछ भी नहीं खाया है। सेड द मैन, आदमी ने कहा। तो क्लियर हो गया, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का निगेटिव सेंटेंस है। बट लेकिन you did enjoy its smell, you did तुमने किया है, तुमने किया, क्या किया, एंजॉय यानी मजे लिया है, ठीक है, मजे लिया। इट्स यानी इसकी, स्मेल यानी गंध की, सुगंध बोल सकते हैं, तुमने इसकी महक का मजा लिया है, मजा लिया, डिड का यूज किया गया, ठीक है। डिडंट यू, क्या तुमने नहीं किया, तो हम डिडंट you past tense में, क्या तुमने नहीं किया, didn't you. Asked the shopkeeper, asked पूछा, दुकानदार ने पूछा, तुमने मजा नहीं लिया सुगंध का। अब क्या बोल रहे देखिए, smelling is as good as eating. अब इसका मतलब क्या होता है, स्मेलिंग यानी सूंघना, ठीक है, सूंघना। As good as, as good का एज का मतलब होता है उतना ही, एज गुड एज है ना उतना ही, गुड यानी अच्छा, ईटिंग यानी खाने जितना। तो इसका मतलब क्या होगा, एज, एज, एज का यूज हम कब करते हैं, जितना ही। देखिए smelling is as good as eating, तो इसका मतलब क्या होगा, सूंघना खाने जितना ही, इसलिए एज एज का जितना ही अच्छा है, सूंघना खाने जितना ही अच्छा होता है। तो भाई यहाँ पे वही बोल रहा है, यानी तुमने खाया जरूर, खाया नहीं है लेकिन तुमने सूंघा है, तो खाने जितना ही अच्छा होता है सूंघना भी, इसलिए तुम्हें पेमेंट करना होगा। The poor man looked very much worried, worried यानी चिंतित, परेशान, परेशानी में पड़ जाना, चिंतित, फिक्र जिसे कहते हैं उर्दू में। अब वो गरीब आदमी लुक्ड यानी दिख रहा था, ठीक है, कैसे दिखता था, वेरी मच यानी बहुत ज्यादा, वरीड बहुत ज्यादा चिंतित दिखता था। नाउ अब, a wise man was standing by, एक यानी एक, वाइस मैन यानी होता है बुद्धिमान आदमी, वाइस यानी बुद्धिमानी, तो वाइस मैन यानी बुद्धिमान व्यक्ति, वॉज स्टैंडिंग खड़ा हुआ था, स्टैंडिंग बाय यानी खड़ा होना, खड़ा हुआ था। अब यहाँ पे खड़ा रहा था नहीं बोलेंगे, वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म हुआ है सर, तो रहा था रही थी नहीं, ये आपका नाउन के रूप में यूज किया, इसलिए यहाँ पर वर्ब का नहीं यूज किया है, इसलिए रहा था ऐसे यूज होगा, ठीक है, रहा था रही थी यूज नहीं होगा, खड़ा हुआ था ऐसे। He took the man aside, he took वह ले गया, द मैन आदमी को, उस गरीब आदमी को, असाइड, असाइड यानी क्या होता है, अलग ले जाना, एक तरफ ले जाना, यानी वहां से भीड़ से अलग ले जाना, उसे असाइड करना बोलते हैं, एक तरफ ले गया।
ही विस्पर्ड, विस्पर्ड तो विस्पर करने यानी कान में कुछ, हम क्या बोलते हैं, कुछ बोलना, कान में खुसफुसाना, उसे विस्पर बोलते हैं। तो विस्पर्ड यानी खुसफुसाया, कान में कुछ खुसफुसाया। अ वर्ड यानी एक कुछ शब्द, ऑफ एडवाइस, एडवाइस यानी सलाह, सलाह के शब्द खुसफुसाए। इनटू यानी में, हिज ईयर्स यानी उसके कानों में, उसके कानों में कुछ एडवाइस दिया बोल सकते हैं, खुसफुसाकर धीरे धीरे, ताकि दुकानदार को समझ आए। देखिए वही दुकानदार वाला है, है ना, स्वीट मीट शॉप, और ये बेचारा गरीब है, कपड़ों से भी लग रहा है, और ये क्या कर रहा है, आ, इसे ये बोल रहा है कि तुमने सूंघा इसलिए तुम्हें पैसे देना होगा। ये बुद्धिमान आदमी उसे साइड ले गया। अब क्या हुआ, बहुत छोटा है, मैंने बताया ना, इसे थोड़ा सा टाइम ले रहा हूँ। देखिए अब क्या हुआ, नीचे आप पढ़िए, बस ये लास्ट इतना ही, फिर रीड करके बताने वाला हूँ, लास्ट तक रुकेंगे। The poor man's face, man's apostrophe का की के, यानी गरीब आदमी की, गरीब आदमी के, ऐसे होगा, गरीब आदमी का चेहरा, फेस यानी चेहरा, गरीब आदमी का चेहरा लिट अप, लिट अप यानी क्या होता है, जगमगाना, चमकना, ठीक है, चमक उठना, उसे लिट अप बोलते हैं। गरीब आदमी का चेहरा चमक उठा, खिल उठा। He went up to the shopkeeper, he went up यानी वह ऊपर चढ़ा, ठीक है, टू द शॉपकीपर यानी दुकानदार के पास ऊपर चढ़ा। एंड और जिंगल्ड, अब जिंगल्ड ये नया वर्ड है, जिंगल्ड यानी, अ, खनखनाहट बोलते हैं ना, सिक्कों की खनखनाहट को जिंगल्ड कहते हैं, या फिर, अ, खनखनाना, झनकाना, झनकना, ऐसे आवाज को हम जिंगल्ड कहते हैं, ठीक है। तो खनखनाया, अ फ्यू कॉइन्स, कुछ, अ फ्यू यानी कुछ सिक्कों को, आवाज निकाली खनखनाने की। इन हिज पॉकेट, इन यानी में, हिज यानी अपने, पॉकेट यानी जेब, अपने जेब के पॉकेट में खनखनाया कुछ सिक्कों को। The shopkeeper seemed pleased, the shopkeeper दुकानदार, सीम्ड यानी क्या होता है, प्रतीत हो रहा था, दिख रहा था, ऐसे लग रहा था, उसे सीम्ड पास्ट टेंस है। बाकी सीम्स, सीम्स यानी क्या होता है, ऐसा प्रतीत होना, ऐसा लगना। प्लीज्ड, प्लीज्ड यानी प्रसन्न, खुश होना, यानी वो खुश लग रहा था। दुकानदार कैसे लग रहा था, प्रसन्न लग रहा था, खुश लग रहा था। क्यों? सिक्कों की आवाज सुनाई दी तो उसने क्या सोचा, मुझे बता रहा है कि मेरे पास पैसे हैं, देने वाला है, तो वो खुश लग रहा था। He said, उसने कहा, कम ऑन, कम ऑन यानी आओ, पे द मनी, रुपए चुकाओ, पे यानी चुकाना, भुगतान करना, रुपये चुकाओ, भुगतान कर दो। द मैन सेड, आदमी ने कहा, I have paid it, I have paid it, मैंने इसका क्या कर दिया है, चुक मतलब भुगतान कर दिया है, दिया है, लिया है, हैव के साथ पेड का थर्ड फॉर्म पेड, तो मैंने क्या कर दिया है, भुगतान कर दिया है, चुका दिया है। I have paid it, it यानी इसका या फिर उसका, दोनों यूज होता है, पास्ट में उसका बोल सकते हैं, तो मैंने चुका दिया है। द शॉपकीपर सेड, शॉपकीपर ने कहा, नो नहीं, यू हैवंट, देखिए हैवंट तो हैव नॉट को हैवंट लिखा है, तुमने नहीं किया है, हैव का किया है, हैवंट नहीं किया है। द मैन सेड, आदमी ने कहा, डिडंट यू हियर, डिडंट भी शॉर्ट फॉर्म है डिड नॉट का, ठीक है, ऐसे हम लिखते हैं ना, ये डिड नॉट, उसी को शॉर्ट में डिडंट लिख देते हैं।
Did not भी बोल सकते हो, डिडंट भी बोल सकते हो। जल्दी बोलने के लिए डिडंट का यूज करते हैं, डोंट बोल देते हैं, do not को डोंट, डोंट बोल देते हैं, वैसे ही did not को didn't. Didn't you hear the jingle, didn't क्या तुमने, यू यानी तुमने, डिडंट यानी नहीं किया, हियर यानी सुना, तो क्या तुमने नहीं सुनी, the jingle यानी खनखनाहट, ऑफ द मनी, क्या तुमने पैसों की खनखनाहट नहीं सुनी। If smelling is as good as eating, यदि सूंघना एज गुड एज ईटिंग यानी खाने जितना ही अच्छा है, यदि सूंघना खाने जितना ही अच्छा है, hearing is as good as receiving, सुनना प्राप्त करने जितना ही अच्छा है या उसके जैसा ही है। ठीक है, जैसे सूंघना खाने जैसा है, खाने जितना अच्छा है तुमने बताया ना, वैसे ही सिक्कों की आवाज सुनना पाने के जितना ही अच्छा है। हा हा हा, और उसने जोर से हंसा मजाक उड़ाते हुए। ही रेज्ड his head, उसने रेज यानी उठाया, ठीक है, his head यानी अपने सिर को, ठीक है, उसके सिर को, अपने सिर को, दोनों बोल सकते हैं इसका मतलब। उसने अपने सिर को उठाया इन प्राइड, प्राइड यानी होता है गर्व से, ठीक है, पहले शर्मिंदा था कि गरीब हूं, नहीं दे पा रहा हूं, मजाक उड़ा रहा है, अब वो गर्व से अपने सिर को उठाया। एंड स्टूड there, और वहां, और वहां स्टूड यानी खड़ा हुआ, फॉर सम टाइम यानी कुछ समय के लिए, और कुछ समय के लिए खड़ा रहा। देन तब ही वॉक्ड अवे, वह वहां से चला गया। वॉक्ड यानी चला जाना, अवे यानी वहां से चले जाना, ठीक है, वॉक्ड अवे यानी वहां से चला गया। तो इसका मोरल क्या है, टिट फॉर टैट। अभी Reading करने वाला हूं। टिट फॉर टैट यानी जैसे को तैसा, जैसे को तैसा। भाई उसने बोला कि सूंघने जैसा ही खाना होता है, यानी खाने के जैसे ही सूंघना होता है, वैसे ही इसने भी कहा कि भाई सिक्कों की आवाज सुनना सिक्का प्राप्त करने जैसा ही होता है, इसलिए कहा जैसे को तैसा। तो ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे रीड करके बताने वाला, थोड़ी स्पीड से रीड करूंगा क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं सर translation तो कर देते हो, तो वहां पे तोड़ तोड़ के पढ़ते हो, तो Reading कैसे करें समझ नहीं आता। तो चलिए Reading देखते हैं, और जिनका translation हो चुका है, जिन्हें Reading से मतलब नहीं, आप लोग स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं, मेरे लिए और अच्छी बात है। Smell and sound. One evening a poor farm worker was on his way home. A very pleasant smell came for a sweetmeat shop on the road. His mouth watered. He went to the shop and stood there for some time. Then he turned to go because he could not afford to buy the sweetmeat. Just then he heard the shopkeeper's commanding voice, Stop! You can't go away without making payment.
Payment for what? Asked the man. For the sweetmeat, said the shopkeeper. But I haven't eaten any, said the man. But you did enjoy its smell, didn't you? Asked the shopkeeper. Smelling is as good as eating. The poor man looked very much worried. Now a wise man was standing by. He took the man aside. He whispered a word of advice into his ears. Last page. The poor man's face lit up. He went up to the shopkeeper and jingled a few coins in his pocket. The shopkeeper seemed pleased. He said, Come on, pay the money. The man said, I have paid it. The shopkeeper said, No, you haven't. The man said, Didn't you hear the jingle of the money? If smelling is as good as eating, hearing is as good as receiving. Ha ha ha. He raised his head in pride and stood there for some time. Then he walked away. Tit for tat. तो भाई ये थी Reading. देखिए रीड करने में मुश्किल से तीन मिनट चार मिनट भी नहीं लगा होगा, और इसका फास्ट translation भी कर सकता हूँ। बहुत से लोग बोलते हैं सर आप बहुत टाइम लेते हो, लेकिन यदि मैं फास्ट translation करूँ आपको समझ ही नहीं आया तो क्या मतलब। अगर मैं ऐसे बोलूँ, एक एग्जांपल देता हूँ थोड़ा सा जिनको टाइम है। One evening a poor man, uh, one evening a poor farm worker was on his way home. एक शाम एक गरीब खेतीहर मजदूर अपने घर के रास्ते पे था। A wise pleasant smell came from a sweet meat shop. एक बहुत ही अच्छी सुगंध आ रही थी, ठीक है, आई मिठाई की दुकान से। भाई ऐसे का ट्रांसलेट करूं मैं स्पीड स्पीड से तो भाई आपको एक एक वर्ड की मीनिंग कहाँ से समझ आएगा, किसका मीनिंग क्या है, मैंने क्यों यूज़ किया, किसका पास्ट टेंस क्या है, ये तो आपको समझ आएगा ही नहीं। तो भाई जिन्हें ऐसे लगता है ना जो समय नहीं दे पाते, नहीं सर बहुत लंबा है, तो मुझे लगता है कि वो पढ़ाई के लिए उतना ज़्यादा समय नहीं दे रहे हैं, क्योंकि भाई पढ़ाई के लिए आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा। डिटेल में पढ़ोगे तो हमेशा याद रहेगा, और ऐसे जल्दबाजी करोगे तो जल्दी में मतलब हड़बड़ी में गड़बड़ी होगी ही होगी। तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लेता हूँ आप लोगों के लिए। तो मुझे क्या है, छोटी स्टोरी बनूंगा तो पढ़ बनाऊंगा तो ज़्यादा लोग देखेंगे, मुझे रिव्यू से मतलब रहता तो छोटी छोटी स्टोरी लाता, बहुत से लोग देखे, बहुत से लोग पसंद भी करते हैं शॉर्ट स्टोरी। लेकिन क्योंकि मुझे आप लोगों को समझाना है, व्यू से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, मुझे आप लोगों को समझाना है, इसलिए मैं इतने मेहनत से आप लोगों को समझाता हूँ। इसलिए थोड़ा सा आप लोग लाइक शेयर कर दे करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसका स्क्रीनशॉट आपको फेसबुक पेज में मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, यूट्यूब कम्युनिटी में भी दे दूंगा। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।